अधित्य ठागरी के अयोध्या दौरे पर उदे सामत ने दी प्रतिक्रिया अयोध्या यात्रा संघर्ष के लिए नहीं बलकि मनुकामना पूर्ति के लिए गड़्ची रोली में दिव्यांगों को विभिन्न सामगरियों का वितरन सुप्रिया सुले ने कहां कि दिव्यांगों के लिए करेकारिय और जानवरों के कोठे में अचानक लगी आग सावेत्री पीम्परी खेत में हुई लटना और अब खबरे विस्तार से अधित्य ठाकरी के अविध्या यात्रा पर उधे सामत ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि हमें इस जगह पर सुनिल प्रभुत्वारा आमंतरित किया गया है ट्राइटेंड में एक बैठक होगी और एक रणरिती तयार की गई है और वो रणरिती कभी नहीं बूली जाती हिते इंद्र ढाकर ने राजन विचारे से मुलाकात किये उन्होंने आगे बोलते बें ये भी कहा है कि अधित्य ठाकरी के अविध्या यात्रा संहर्ष के लिए नहीं बलकि मनोकामना पूर्ति के लिए है अधित्यासर बगाल गिरिश महाजन यानी बहुजन विचारे से इत्यंद रठा कोर्यांची बेड के लिए है करन ती नामदार तेंचे गडाया है बहुजन विचारे काय वार्त कुनाचा बाजन दो इन चाहती है बहुजन विचारे से अगड़िशे फ्रमोग तेंद रठाकु मंझे आपपा तेंचेशी मलास बाटने के राजन विचारे सहय बाटने के लिए है अना बेठके लिए है जोटी हाँ घटक पक्षान जा विशे आए है अचा मी बोलना योगे नाई अचा संधरबाद देकि तिनी बख्षाचे जे नेते आए है पट्सो प्रमोग अचे उद्व साइब है तो दिलनाई गेति लाटने मला ओड़ेस बाटने के आपपा देखे महाविकास अगड़िये स्वगत रहाचे के लिए है जोटी उद्व साइबन वार्थ तेंचा उस्तेले प्रेम क्या सवे म मोड़ित कड़ें या संदरबाद ने स्पस्ति उद्विका है तिकला स्तानिक लोकानी दिखिर मांड़िये आउद्येचा दवरा देखिए कशा पतोती नाटना रहा है तो संगर्शा साथी नश्टना रहा है तर तो इच्छा पूर्ती जाली इनों अधित्य साइब कानी ज शिवसेने चे नेते महाविका सागाडी चे नेते चल्चा करती देंचा पद्दल्ची काई वोमिका आसवाची महाविका सागाडी चे प्रभूग मांड़िये आणि मला असवाटते की आमी जी काई सगे एकतर होतो सरकार फॉमकर रस्पाना तसे जा निवन्नुकी मदे एक अदि माझा असापमते के सगे एकतर होतो सरक एकतर होतो करते की महाविका सागाडी करें खिंटthen दिग्रस दालुका के निमहाओ पार में करोडों पे खर्चकर नगरपालिका ने लेकिन किसान ने नगर परिशत से बार बार शिकायत किए कि डमपिंग में सिर्फ तार्ड़ कंपौंड है और कुडा पिछले चार जाल से किसानों के खेत पकुवन में डाला जा रहा है नय नहीं मिलने पर आत्माध्य करने की धंकी भी दी गई है दिग्रस्तालूका के निंबा फार्म में करोडो रुफे खर्श कर नगरपालिका ने डंपिंग ग्राउंड का निर्मान किया शहर के कचरा ट्रकों में कचरा इकटा करके हजारो टन कचरा शहर के बाहर के डंपों में डाला जाता है किसान हीरा बालपूरे पुनलिक थोरात वह वंदना शिंदिने नगर परिशत से बार बार शिकायत की है कि डंपिंग में सिर्फ तार का कंपाउंड है और कूडा पिछले चार साल से किसानों के खेतों वो कूवे में डाला जा रहा है कचरा ट्रक डंपिंग ग्राउंड में आ रहे है और डंपिंग ग्राउंड में सुधार कर रहे है नय नहीं मिलने पर पिडित किसान ने गला घुट कर आत्महत्या करने की चेताउनी दिया है नगर परिशत के जलापूर्ती अभियानता वह स्वास्था निरिक्षक कलो से मोके पर पहुचे तो पता चला की कुडा करकट के ट्रकों को जाम कर दिया गया है लेकिन उन्होंने संबंदित किसानों से सिधी बात नहीं की और कहा कि उन्होंने खेत का निरिक्षन भी नहीं किया है चिंतित किसान सुबह 7 बजे से भूखरताल पर डंपिंग राउंड के पास है लेकिन इसका नगर परिशत के अधिकारियों से कोई लेना देना नहीं है प्रवर चांसे यह तकलिफ हो रही बहुत परशान हैं हम इसे इक तीज और इसने मांद्रे निज नगरपली का कि लोग और हमेशा हमां को तकलिद भे रहे हम इसको किती वार आज़े दिये कुझ भी करें हमने लोगों को यह तो लोग अभी तक हमारा को निरने लिये निये ल करने भरे वाली है हमारे नुक्सान लाको रुपे का खेति का नुक्सान हो रहा हमारा हमेशा है एक साल नहीं हम 5 साल से परिशान है जीमिन पर एक यह इनकी 5 साल से हम तकलिफ से तीज आ रहे हैं लोगों की तकलिफ से तेर्ट आज हमको ऐसा टैम आगया क्या मजबूरिया गई मजबूर आगे से हमारा काम नहीं होया हमारा इंसाफ नहीं मिला तो हम आज हम इसके वह से भाशी ले सकते हमारा सिलगा करा आज मंगर गाली हम जान देंगे निवन किया से दोनादार एकोनीस परसुन आमी कंचे अत्ता परिंतर तेचा निर्ने लागना नाई तसिल्लार नगर परिश्यात ठानिदार सायब फक्तन हे देते आश्वासन हुईन आज हुईन उद्या हुईन पर आत्ता परिंतर जालनाई किती आमी नगर परिश्यात ची एकई गाड़ी दंपिंग गावन मदी युँँदेनार नाई आमी दिवास रात्र इतस थमू राद भरे थमू पंतेंची गाड़ी अंदर युँदेनार नाई आमी सकाई साथ वाजल्या परिंतर उपासी आये आता कि दिवाजले तुमीश पा वीके बिन्योच के लिए ये वतमाल से अजित महिंद्र की रिपोर्ट ओल इंडिया मजले से इतिहादों मुस्लीमिन ने सुमवार को मलकापुर नगर पालिका के जलापूर्ती विभाग में नागरिगों को पेजर की अन्यमित और दूशित आपूर्ती कारूप लगाते वे धरना दिया इस धरना अंदोलन के दोरान पदादी कारियों ने इंजिनियरों से खुप सवाल किये इंजिनियरों द्वारा दिन के दोरान साफ पानी की आपूर्ती बहाल करने का वादा करने के बाद अंदोलन को वापस ले लिया गया है बुल्णा जिले में मौसम दिन बदिन गर्म होता जा रहा है और नागरिकों को अतिरिक्त पानी की जरूरत है इसी बीच AIMIM All India मदलिसे इतिहादुल मुसलिमिं ने सुमवार को मलकापूर नगर निगम परिसर में धर ना दिया और आरोप लगाया कि शहर में दूशित पानी की आपूर्ती की जा रही है AIMIM के जिलाध धिक्षदानिश शेक के नितरुत्व में आंदोलन की बाद अनुपस्तित अधिकारी नगरपाली का पहुचे और इंजिनियरों द्वरा अगले तीन दीनों में स्वच्छ पानी की आपूर्ती बहाल करने की कसम खाने की बाद आंदोलन को बंद कर दिया गया पाड़िश एंदोलन की लुदा के बाम की शचाने की करने के लिए पिरूट अविपला नुपस्तित अटी तो इकलिकारफ बंद की अविच्छ पानी काजिव पानी, आपना पनी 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 आपे प्रावान सीर। जो पानी जानवर भी नहीं पी सकते हैं उस तरह का पानी मलकापूर की जनता को अवाम को दिया जा रहा है को पानी साफ फिल्टर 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 पानी मलकापूर की जनता को दिया जा जा इस मां को लेकर हम पानी तो दिया जाएगे कि आपका जो नियोजन है को धसान नियोजन और कोई नियोजन ना होने की कारण खराब पानी मलकापुर्ट के अवाम को पीने को दिया जा रहा है यह पानी साफ तरीके से पीने को दिया जा इस मान को लेकर हम पानी प्रोधा गिलता साफ से निवेदक लेकर आये ते मगर यहा गर्चिरोली के दिब्यांग लोग और उनके साथ आने वाली विभिन न चुनो दिया हम सभी करिब से देख रहे हैं गर्चिरोली में बारामती लोकसभाक्षेत्रे से सानसत सुप्रिया तई सुले ने सभी से राज़नितिक से परेज जाकर विकलांगों के अधिकारों को सुनिश्चित करने के लिए एक सामाजिक प्रती बदधा के साथ काम करने की अपिल की है के लिए विभिन योजनाई शुरू की है उनसे उनका हक दिलाने के लिए भी वे जी तोड महनत कर रहे हैं पहले विकलांग लोगों का चेयन केवल पाच प्रकार के मानदंडों के अनुसार किया जाता था लेकिन अब 21 प्रकार के मानदंड हैं जिससे बड़ी संख्या में विकलांग लोगों को उनके अधिकार प्राप्त करने में मदद मिली हैं। माच कलना दिकारी पुष्पलता अतराम सहित अन्यपदा दिकारी इस आउसर पर उपस्तित थे। प्रतीन भाग आए। अनि लोकांचा मनात्या पतल जा बेवी मत है। ती कुटे तरी खोड़ून काड़ांची नहीं कि जवातारी आपने सग्राइं। अज सुधर कारेकरम अभीजित कुणी लाहित्या सगया प्रशासना ही खेला। मेरा मिशित कुटे जा बतारी टोणी करिया। आपका से रातिल आते हैं विपली चिंजवड लादे हैं पुमया लादे आ इक अभी मुंबय लादे अंतर लक्षातल लग कि नाए नाए आए आपकर गज़ी रोगी लाओ तो इसका अनन वातला कि प्रिकास एचा बदल आने ख़रा बोल्ड़ आते हैं बदल उतो आप बजिलाची नों दापन देखिए भाईजे, हाज सीरो यूपस्तिते है, सीरी माला थानदोगे, कि इधिया राज्जा मेरे कोशन कमी करना है, सबेत उत्तम काम होनी केला से, तर जिल्ला परिश्र, गट्ची रोली केला है, माला स्वाटबू, सब्सक्राइब, सब्सक्रा मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरिट डिश, पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ, अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है, वो अच्छे तेस्ट तक पहांच ही जाता है, सुरुची मसाले, खाने में हो रुची, तो घर भी तो मस्बूत होने चीए, जो देता है, Flywheel Aviation Academy, एक ऐसा इंस्टिट्यूट है, जहाँ पर एरलाइन और एरपोर्ट होस्पिटालिटी और टूरिजम मनेजमेंट, साथ ही यहाँ कैमपस इंटिव्यू, गाइदेंस पाय इंडस्ट्री एक्सपर्ट, प्राक्टिकल ट्रे स्क्वेर बिसाइड करनाठिका बैंक नागपुर. महा पुष्प सोसाइटी शताब दीनगर चौक से मनीशनगर रोड नागपुर, कॉल और विजिट करें www.pilesfistulacure.com तो ब्रेक के बाद आपका स्वागत है जानवरों की अवैद कतल पर रोग लगाने के लिए नागपुर पुलिस की टीम एक मोहिन चला रही है तब पेट्रोलियम कर रही पुलिस की तरफ से जानकरी मिली की नागपुर में जानवरों की अवैद कतल होने वाली है इस दोरान पुलिस की एक टीम ने जानवरों को ले जाने वाले तिन वाहनों को रंगे हार पकड़ा है इसमें कुल 33 जानवरों पुलिस को मिले है इस मामरे में पुलिस ने चार आरोपियों को हिरासक मिलिया है और दो आरोपी फरार है पुलिसिंग की जांच में जुटी हुई है काल पसन होते पेट्रलिंग दर में आम माला महिती मिलाली उतिक उपनी बात में तरहां कड़ों कि ए तीन टेमपो नाकपुर शेहरां मदे यह जानवरां चे कत्तल करना साथी घ्यों नेता है त्यानों सरामी सब्लारा इचल होता आनि आम मला है लिवर ठीका ने तीन टिमपो मिलो नाली तेचे माल एक ट्रक आहे अनि दोन बोलेरो पिकप आहेत इचे माला एक कुन तीविस जनावरे मिलों नाली गाही यानी बैल काई बच्छड आहेत प्रदेश अधिक्ष और जल संसाधन मंत्री जैन्ट प्रदेश प्रदेश अधिक्ष और जल संसाधन मंत्री पार्टिल ने कहा है कि महाविकास आगाड़ी के पास बहुमत है इसलिए आगाड़ी का चोथा उम्मिद्वार अच्छे वोटों से जितेगा साधी उन्होंने कहा है कि महाविकास आगाड़ी समस्या के अलावा और कुछ नहीं है समाजवादी पार्टि भाजपा विरोधी उ पन अधिक चाहत दाला अनि जम्म निवर्णु को अफ़ता है दिवडु नाले ला उमिद्वार तो नियमी आपके मतार ना अपनेवने साथी प्रयाइट में करना तो तो अपुड़ा लगो तुनेशी आवश्यक्ता नहीं पन्मुणाच्छ महाविकास अगडिला एक सब्सर अपनेश्यक्ता धरच में करनी मत उतके हो जरेनी आपके मिद्वाड़ा दिवड़े एक आकार्नानी मेबचांची राजि नारजी आरची obs То st castle Smaka sports इरेनाम् हरुति बहुरतिया दि को एक घट में एक जानवरों के कोठे में आग लग गई और इस आग में कुशी आदानों के साथ खाद्यान लजल गया ये घट्टा सुम्वार 6 जुन को रालेगाउ तालुका के पीमपरी सावित्री में हुई इस घट्टा में किसान को लाख रुपयों का नुकसान भी हुआ है रालेगाउ तालुका के पीमपरी सावित्री में एक किसान दिगंबर रोगे के खेत में सुबा आग लग गई इस खलियान में दो बोरी गयो की भूसी, चार बोरी चना भूसी, तीन बोरी तूरी की भूसी, तीस बोरी रासाइनिक खाथ, बीस बोरी यूरिया, जुताई आधी जल कर राक हो गए, इस बीच तलाटी दिलिव छेडे ने तैसिलदार को रिपोर्ट दी है, रारंबी कनुमाहन के अनुसार आग में किसान रोगे को एक लाग पच्चिस हजार रुपे का नुकसान हुआ, हाल ही में बाजार में बिखने वाले सोयाबीन, कपास और अर अथिक तंगी से जूज रहे किसानों को आक से संगट का सामना करना पड़ रहा है, वीकेबी न्यूस के लिए यवतमाल से अजित महिंद्री की रिपोर्ट और दो ट्रक कीमत 4 लाग रुपे ऐसे कुल 6 लाग, 6,600 रुपे का माल जब्त किया है, आरोपी कानिया तालू का होरडा जिला भिलवाडा राजस्तान निवासी, इर्फान मोहमत, जमाल मोहमत, रमेश चंद्र, केजुरा मेगवनशी, मोहमत ताहर, जारोली मोहमत, अश्व आबिदुसेन मुबारोग को पुलिस नहीं रासत में लिया है, उनके विरोध में प्राने सरक्षन अधिनियम कानून के तहत गुनात दर्च किया गया है, आगे की जाँच पुलिस ने रिक्षक प्रलहात काट कर, इनके मार्क दर्चन में A.S.I. नामदेव खबले, NPC अधिराम खंडा गळे कर रहे हैं अधिर जाती चे, वहातु कर्ष्टन में मिलू नाले, पुलिस ने ताव्याद गेचले, आणी पंचनामा कारवई के लेनंतर, सदर जनावरी, गुरोक्षन में टाकने दाले लिया है, आणी त्या में एकुंद आठरा गाई आट वासरे, अशे, एक दोन लाग, साठ हजार सहाशी रुपायचा मद्दे माल, तसेच 4 लाग, जे दोन ट्रक जब्त करना दाले लिया है, तसेच यह में दे 4 अरुपिन ना अटक करना दाले लिया है, त्या अटक अरुपिन जे नावर, इरिभान, मुम्मत जमाल, मुम्मत, तसेच रमेच चंद्र, तेजुराम, कानिया, तलुका हुरुडा जिल्ला रजस्थान, जिल्ला भिल्वाड रजस्थान एति लाए, तसेच दुसरा ट्रक जो आए, त्या मदील ड्राइवर, मुम्मत ताहेर जारूली, मुम्मत अश्पाख, और अभीद उसेन मुबारक, यह तोनी सुब्दा, कानिया, तलुका जिल्ला गिल्वाड रजस्थान एतिकांचे रईवाशिया, यह चारी लूकान ना पुलुजन इतावर की दिल्ला है, त्यान्ना आटक करवए गुरुण, तैनि तया गाई पुठुनाल्या, आणि उठे नेथ उते यह तो तपास करने देता है, यह चारी आगुचा अक्सर एक किसान अपने खेत में पसीना बहा कर बड़ा उत्पन न लेता है, लेकिन उचित बाजार ना होने की कारण अक्सर किसान को आर्थिक रुक्सान उठाना पड़ता है। इसलिए कुरुशी के पूरक के रूप में उन्होंने तीन साल पहले अपने दो एकड के खेत में केसर के आम के बाग लगाए, पैठन से केसर के आम के पौधे लगाए और दो एकड में 870 पौधे इस्राइल सॉलिड तरीके से लगाए। और इस साल उन्होंने आम का का विशे है। उनके पास भी व्यापरी थे लेकिन व्यवार में उन्होंने कई कठी नाईया थी। उन्होंने सोचा अगर हम बढ़ सकते हैं तो क्यों न बेचें और उन्होंने इसे खुद बेचना शुरू कर दिया। चुकि डॉक्टर शरद जवाले वर्तबान में वानी में अनुविभागी अधिकारी के रुप में कारियरत है। इसलिए वे बाजार में आम नहीं बेच सकते थे। इसलिए उनकी पत्नी सुरेखा जवाले ने अपने जैविक रूप से उगाय गये आमों का विज्यापन करने के लिए सोशल मीडिया का लाब उठाया। उनमें स बाग जिले में अपनी तरह का पहला है। ये प्रयोग अभी तक अन्य किसानों ने नहीं किया है और इस फसल के लिए जवाले का खेद भी चटानी था। इसलिए ग्यानेश्वर जवाले ने इस बाग को लेकर अपने बेटे से नाराजगी व्यक्त की थी। लेकिन उन्हों साहस ने इस नहीं प्रयोग को जन्म दिया है और ये सफल रहा है। इस खेद में जवाले परिवार काम करता है। इसमें कोई मज़दूर नहीं है। किसान प्रयोग कर रहे हैं लेकिन आधुने की युग में सोशल मीडिया से जुड़ने से किसान अपना बाजर बना सकते है और उससे अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं करते हैं एकाम करते हैं या दो नेकरा महादी काम करते हैं शनकता हैं अच्छा में पानी भर पोरपा आजि भागेला दिल मंझ पिक्चांग लेए जाम आजी अच्छांग लेला फायदा होगते हैं ही जी आम्ब्याची शेती आमी दो निक्रा मदे चा आठ्षे पन्नाच धाड़ लावले तर इहाँ वर्षी त्याला फ़ल आलेले आहे तर आमाला मार्केटिंग कशी कराईची आचा प्रश्ण पडला होता तर जामा आमी मार्केटिंग साथी आमी बसुन सुद्धा इकुश्य कोतनों तो मार्केट मादे तर खुब मजी बाबा पुड़ाई खुब प्रश्ण पडला होता काता ही ही काईचे कशी आमी माजी फोर इलरे तेचा मधी मी दहा बाक्स मा जे एक कुंटल आम्बा मी फर्स्ट टाइम नेला तर बरस लोकान ना टेस्टिंग साथी दिला पाईला आनी सोशेल मेड़ाचा हे गिवन थोड़सा जाहरात वगिरे केली तर एका बाक्स में साधार गिलो होता क्यों प्राइम फीकली स्टिंग ऴिपाई जाहरात सी क्षान में प्रतित लोके ना आम्बा में फीकला में थεतवान थे लोकान प्रति साथी दिला राजाधी कॉंग्रेस पार्टी NCP ने आज धुले नगर निगम के खिलाफ घोशना देते वे मोर्चा निकाला और सत्तारूढ दल और निगम प्रशासन के खिलाफ प्रोद प्रदर्शन किया दूले नगर निगम में सत्तारूड भाजपा ने पिछले साल से दूले नगर निगम में संपत्तिकर को 5-10 गुना बढ़ाने का फैसला किया है इस फैसले से शहर के लाखो नागरिकों पर आर्थिक बोच पड़ेगा पहले मकान का किराया 300 रुपे, 500 रुपे, 900 रुपे था लेकिन अब यह 10 गुना बढ़ गया है और अब वही मकान किराया 10,000 रुपे तक पोच गया है इसलिए दूले के नागरिकों को इससे बेवज़ा परेशान किया जा रहा है इसलिए आज राष्टरवादी कॉंग्रेस पार्टी ने धूले मनपा के भाहर धरना दिया धूले नगर निगम का संपत्तिकर औरंगाबाद नासिक नगर निगम से अधिक है संपत्तिकर लगभग 17-22 रुपे प्रतिवर्ग मिटर लगाया जाता है इतना संपत्तिकर लगाने के बाद भी धूले कर बुनियादी सुविदाओं से वंचित है पिछले कई सालों से शहर में गड़ो, सड़को, पानी और अन्य सुविदाओं की कमी का सामना करना पड़ रहा है इसलिए राष्टरवादी कॉंग्रेस पार्टी की ओर से धूले करके नागरिकों से अपिल की गई कि कोई भी शोरगूल वाला घर न भरे राकापा के नगर जिलाद्यक्ष रंजीत राजे बोसले ने मांग की कि धूले नगर निगम जल से जल संपत्तिकर कम करे इसलिए इस वक तांदूलन भी किया गया आज विके बी प्राइम डेम डियूज में इतना ही आपसे कल फिर मुलागात होगी तब तक देखते रहे है विके बी नियूज नमस्कार झाल